Hello student, आज हम molecular biology की सबसे important topic को पढ़ेंगे या कहो तो basic topic को पढ़ेंगे जिसे हम nucleic acid कहते हैं और इन्हें हम दो रूपों में जानते हैं DNA और RNA जिसे discover किया था phadric mystery in 1868 में nucleic acid nucleotide के polymer होते हैं nucleotide तीन चीजों से मिलकर बना होता है nitrogenous base, sugar और phosphate group nitrogenous base, basically four elements से मिलकर बनता hydrogen, oxygen, carbon और nitrogen nitrogenous base दो रूपों में बटा होता है purine और peramidine purine में आते हैं adenine और guanine adenine को हम AC और guanine को हम G से प्रदासित करते हैं peramidine में आता है cytosine, thymine और uracil cytosine को C से, thymine को T से और uracil को U से दर्शाते हैं यानि कुछ पाच प्रकार के nucleotide होते हैं sugar या तो ribose होती है या तो deoxy ribose होती है RNA में ribose और DNA में deoxy ribose और third है phosphate group जो की nucleotide में सबसे ज़्यादा space पे होता है उसका structure को इस प्रकार रहता है nucleotide का structure ऐसे बनाया जाता है जिसमें phosphate group यानि phosphoric acid phosphodiester bond के थो सुगर के साथ connect होता है और सुगर का first carbon nitrogenous base के साथ glycosidic bond द्वारा connect होता है इंदी presence of poly nucleotidase enzyme nucleic acid forms numerous molecules of nucleotide poly nucleotidase enzyme की उपस्तिती में nucleic acid बहुत से नंबरों में nucleotide का formation करते है nucleotides are further decomposed to give nucleoside and phosphoric acid जब nucleotide का decomposed होता है तो यह nucleoside और phosphoric acid देते हैं बाद में nucleoside का जब hydrolysis होता है तो यह nitrogenous base और pentose शरकरा सुगर देता है pentose शुगर टू टाइप्स की होती है राइवोज और डियोक्सी राइवोज यदि किसी nucleotide में उपस्ते सुगर राइवोज प्रकार की है तो उस निकलियोटाइड को राइवो निकलियोटाइड कहेंगे और यदि डियोक्सी राइवोज प्रकार की सुगर किसी निकलियोटाइड में उपस्ते थे तो वो डियोक्सी राइवो निकलियोटाइड कहलाएगा चलिए इस टेबल में हम nitrogenous base और उनकी निकलियोसाइड और निकलियोटाइड को देखते हैं Adenine का निकलियोसाइड, Adenosyne, Nucleotide, Adenilic Acid Guinine, Nucleosyde, Guinosyne, Nucleotide, Guinealic Acid SwaytoSyn, Nucleosyde, Cytidine, Nucleotide, Cytidelic Acid Thymeine, Nucleosyde, Thymeidine, and Nucleotide, Thymeidalic Acid यूरिसिल, निकलियोसाइद, यूरिडीन और निकलियोटाइड, यूरिडिलिक ऐसिड निकलियोटाइट की फॉर्मेशन के समय फॉस्फेरिक एसिट के मॉलिक्यूल्स आर एने में राइवो सुगर के 2,3 वा 5,2 कारवन के साथ फॉस्फो डाइस्टर बॉन्ड के द्वारा जुड़े होते हैं अगर यह स्टेक्चर डियने का है तो यहां जो यह पूरा क्या है निकलियोटाइड है और अगर यह स्टेक्चर डियने का है तो यहां पर जो पेंटोस सुगर होगी वो डियोक्सी राइवोस टाइप की होगी और यदि यह निकलियोटाइड आरेने का होगा तो इसमें जो प पेंटोस सुगर होती है यह फोस्फोरिक एसिट के मॉलिक्यूल्स के साथ फोस्फोर डाइस्टर बॉन्ड के थ्रो कनेक्ट रहती है और यह कनेक्शन पेंटोस सुगर के 3, 5 और 2, 2, 3 और 5 कारवन के साथ यह फोस्फोरिक एसिट के मॉलिक्यूल्स फोस्फोर डाइस्टर RNA में और DNA में फोस्फेरिक एसिट के मॉलिक्यूल्स पेंटोस सुगर के तीसरे बाप पाचवे कारवन के साथ फोस्फो डाइस्टर बॉंड का फॉर्मेशन करते हैं और पेंटोस सुगर का फॉर्ष्ट कारवन नाइट्रोजिनस बेस के साथ ग्लाइकोसिटिक बॉंड के द्वारा कनेक्ट रहता है RNA में पाए जाने वाले निकलियोटाइड चार प्रकार के होते हैं इसे प्रकार DLA में पाए जाने वाले निकलियोटाइड भी चार प्रकार के होते हैं डियोक्सी एडेनिलिक एसिड, राइबो साइटिलिक एसिड, राइबो गौैनिलिक एसिड, राइबो थाइमेडिलिक एसिड उप्रुक्त प्रकार के चारो राइवो निकलियोटाइट्स आपस में जुड़कर आरेने तथा डियोक्सी राइवो निकलियोटाइट डियने का निर्माण करते हैं ये शंकलाएं पॉली निकलियोटाइट्स शंकला कहलाती है DNA में poly nucleotide की दोहरी शंकला पाई जाती है यह double strand होता है जबकि RNA में यह है single strand होता है Biological function of nucleotide For data storage, the store the genetic information as part of DNA और RNA हम सबी जानते हैं कि nucleic acid genetic information को store करने का काम करता है Inheritance की information को store करता है As energy currency, जो की ATP की रूप में होती है ATP का full form है adenosine triphosphate हम जानते हैं कि हमारे सेरिल में जो भी metabolism reaction होती है उसमें ATP की requirement होती है और इस ATP का formation nucleic acid के त्रोही होता है ATP or adenosine triphosphate is a basic unit of energy required to carry out all the functioning and processing in the body For cellular communication, CAMP, CGMP, ETC are used as secondary messenger for hormones and enzymes और nucleic acid secondary messenger की रूप में भी cell की communication जो की hormones और enzymes की formation के लिए जरूरी जो भी information होती है उसके लिए secondary messenger का काम करता है nucleic acid यह है nucleic acid की basic information थी further हम DNA और RNA को भी पढ़ेंगे अगर यह information आपको थोड़ी सी भी valuable लगी तो please इसे share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए अगर यह norms आपको अच्छे लगे तो इसे मैं अपने इंस्टा एकाउंट मैंजा पोस्ट की हूँ उसकी link मैं आपको description box में दे दूँगी